पूर्वं यो वै वेदांश्च प्रहिणोति तस्मै तं देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये।
पूर्वं यो वै वेदाश्च शृणोति तस्मै तं देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये।
ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः।
सूत्रभाष्य कृतौ वंदे भगवन्तौ। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः।
ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नमः शिवाय।
दस नंबर हो गया था।
हम्म। क्या कह रहे हो?
दस नंबर।
हाँ तो ये तो हो गया था। होता तो ब्रह्म जिज्ञासा चल रहा था, है ना?
जी।
सूत्र प्रारंभ हो गया था ना?
जी।
हम्म। अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा,
अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा।
अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा।
अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा।
हम्म। तो ये पहला अधिकरण है। हम्म।
जी।
इस पाद में <clears throat> ग्यारह अधिकरण है। पहला पाद में कितने हैं?
ग्यारह।
ग्यारह अधिकरण है। और कुल मिलाकर के सूत्र इकतीस सूत्र है, नहीं?
जी। जी।
हम्म। तो पहला है जिज्ञासा अधिकरण, क्योंकि अधिकरण का स्वरूप ही होता है, विषय हो, संदेह हो, नहीं, फिर प्रयोजन, पूर्व पक्ष, सिद्धांत, ये होता पांच होते हैं।
हम्म। प्रयोजन हो सिद्धांत। विषय विषय पूर्वपक्ष
हम्म। हाँ, कई के संगति भी जो है तो संगति अपने आप आ जाएगी, ठीक है ना?
जी। जी।
तो इस ग्रंथ का, इस अधिकरण का विचार है, ये विचार का विषय है आत्मा बारे द्रष्टव्य, श्रोतव्य, मंतव्य, निधिध्यासितव्य। ये बृहदारण्यक का वाक्य है।
जी।
याज्ञवल्क्य मैत्रेयी से उपदेश कर रहे हैं, अरे मैत्रेयी, ये आत्मा का दर्शन करना चाहिए, और ज्ञान कैसे होगा आत्मा का? बोले श्रवण मनन निध्यासन विचार है, है कि नहीं?
जी।
तो आत्मदर्शन को उद्देश्य करके आत्मज्ञान के साधन के रूप से श्रवण मनन और निध्यासन का विधान किया गया।
निध्यासन।
समझ में कि नहीं?
जी।
<clears throat> ये हो गया विषय। फिर संदेह ये हो रहा है, ये शास्त्र का आरंभ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
हम्म,
क्योंकि ब्रह्मसूत्र तो विचारात्मक है। ब्रह्म का विचारात्मक जो न्याय निर्णयात्मक जो शास्त्र है ब्रह्मसूत्र, इसका आरंभ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? है कि नहीं?
जी।
हाँ, तो ये संदेह हो रहा है, हैं? क्या हो रहा है? संदेह हो रहा है।
संदेह
विषय प्रयोजन यदि हो तो आरंभ करना चाहिए, और विषय प्रयोजन न हो तो आरंभ नहीं करना चाहिए।
नहीं करना चाहिए।
पकड़ में कि नहीं?
जी।
तो पूर्व पक्षी कहेगा कि इसका कोई विषय ही नहीं है, जीव ब्रह्म का एकत्व विषय कैसे होगा, है कि नहीं?
हम्म, हम्म,
और चलो ज्ञान हो भी गया आत्मज्ञान, आत्मज्ञान से कोई प्रयोजन तो है ही नहीं।
हम्म,
आत्मज्ञान से ना प्रवृत्ति होगी ना निवृत्ति होगी। जहाँ कोई प्रवृत्ति नहीं है, निवृत्ति नहीं है, तो आत्मज्ञान कैसे होगा?
प्रयोजन
पकड़ में है कि नहीं?
जी।
<clears throat> हम्म, क्यों ये कहा ना, विषय प्रयोजनयोर अभावात, कोई विषय नहीं है, प्रयोजन नहीं है, ये ग्रंथ का आरंभ नहीं करना चाहिए।
व्यर्थ
समझ में कि नहीं आया?
जी जी।
हाँ, संदिग्धम ही विचार विषय होती है।
हम्म,
हाँ, संदेह हो और प्रयोजन हो तो ब्रह्म का विचार, ये विचार करना है, है कि नहीं?
हम्म,
ब्रह्म तो असंदिग्धम पूर्व पक्षी कहेगा, ब्रह्म का संदेह तो होता ही नहीं है, है कि नहीं?
जी।
ब्रह्म का संदेह होता ही नहीं, नहीं कहेगा।
जी।
कौन कहेगा? पूर्व पक्षी।
हम्म,
ठीक है। हम्म, वो बोलते हैं ब्रह्म ब्रह्माकार से ब्रह्म का संदेह हो रहा है कि आत्मा के रूप से हो रहा है?
जी।
ब्रह्म के विषय में संदेह हो रहा है कि आत्मा के विषय में तुमको संदेह हो रहा है? पूर्व पक्षी कहेगा न आद्य, क्योंकि ब्रह्म का लक्षण ही शास्त्र में सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म है।
जी। हाँ
ये लक्षण वाक्य से ब्रह्म के ऊपर कहाँ संदेह हो कोई,
हम्म, जी।
है कि नहीं? ब्रह्म का निश्चय ही सबको, ब्रह्म सत्य है, ज्ञान है, अनंत है।
हम्म,
और आत्मा के रूप से भी किसी को संदेह नहीं है। मैं हूँ करके सबको ज्ञान है वो है ही, है कि नहीं?
जी।
इसलिए अहम प्रत्यय न आत्माकार निश्चय है। मैं के रूप से तो सबको निश्चय है ना, पकड़ में है कि नहीं है?
जी। जी।
अच्छा, यदि कहेंगे <clears throat> अध्यस्त आत्म विषयत्व भ्रांतो अहम प्रत्यय चेत, है कि नहीं? यदि कोई कहे भाई ये तो अध्यस्त है, अहम करके जो भान हो रहा है ये देहादि अनात्मा है, इस अनात्मा में जो अहम बुद्धि है ये तो अध्यस्त है ना, ये तो भ्रांति ज्ञान है।
हम्म। जी।
ये तो कैसा है?
भ्रांति ज्ञान है।
भ्रांति ज्ञान है। कौन सा? अहम मनुष्य इत्यादि जो है ज्ञान, ये कैसा ज्ञान है?
भ्रांति ज्ञान है।
भ्रांति है ना। बोलते कि ये भ्रांति कैसे कहोगे? ये अध्यास है, ऐसा निश्चय हो तब तो कहा जाएगा कि भ्रांति ज्ञान है।
हम्म।
हम्म?
हम्म।
तो ये कहाँ निश्चय हुआ है कि आत्मा का अध्यास होता है अनात्मा में, आत्मा में अनात्मा का अध्यास होता है, वह निरूपण ही नहीं हुआ है।
हम्म।
किसका?
अध्यास का।
अध्यास का जब निरूपण है ही नहीं तो इसको भ्रांति कैसे कहोगे?
हम्म।
समझ में कि नहीं?
जी।
इसलिए तो सत्य ही है। इसलिए जीव ब्रह्म में एकत्व भी नहीं होगा।
जी। जी।
शास्त्र का विषय जीव ब्रह्म में एकत्व, तो जीव ब्रह्म में एकत्व भी नहीं हो सकता, क्योंकि अध्यास हो तब तो मिथ्या कहोगे इसको।
हम्म। हम्म।
क्या अध्यास का निरूपण हो तो ये द्वैत को मिथ्या कहेंगे।
अध्यास हो तो मिथ्या। जी।
द्वैत मिथ्या होने से अद्वैत संभव है और ज्ञान से मुक्ति होगी कहोगे, लेकिन अध्यास का निरूपण न होने से ये तो द्वैत सत्य है, हैं?
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
इसलिए अद्वैत का ज्ञान होगा।
नहीं होगा।
द्वैत यदि मिथ्या हो तो अद्वैत का ज्ञान होगा और अद्वैत का ज्ञान से मोक्ष होगा।
हम्म। मुक्ति होगा।
इसलिए क्या अध्यास, अध्यास फिर क्यों नहीं है? अरे भी तम प्रकाशवत विरुद्ध स्वभाव कहा।
हम्म।
दोनों में स्वभाव जो है तम और प्रकाश की तरह अत्यंत विरुद्ध स्वभाव है।
जी।
हम्म?
जी।
लेकिन अत्यंत विरुद्ध स्वभाव होने पर भी तो अध्यास हो सकता है।
नहीं हो सकता है। नहीं हो सकता नहीं हो सकता।
हम्म हम्म नहीं हो सकता है। शुक्ति और रजत में तो हो जाएगा ना,
हो जाएगा।
शुक्ति और रजत में हो जाएगा।
दोनों तो द्रव्य है ना एक।
हाँ हाँ, लेकिन जड़ जड़ में तो अध्यास हो सकता है, लेकिन जड़ और चेतन में कैसे होगा?
जी।
नहीं।
नहीं होगा जी।
हाँ, दीपक और प्रकाश में होगा
दीपक
तो दीपक और ये घट नहीं होगा।
होगा।
दीपक को कोई घड़ा नहीं बोलता है, घड़ा को कोई दीपक नहीं बोलता है,
हम्म।
कहाँ कोई बोलता है?
घड़ा दिख रहा है ऐसा ही होता है हम।
घट को कोई प्रकाश नहीं बोलता है, प्रकाश को घट नहीं बोलता है।
हम्म।
जड़ जड़ में तो हो सकता है, जड़ और चेतन में कैसे होगा? इसलिए वहाँ पर विषयणी शब्द तो दिया ना।
विषय विषय
हम्म? इसलिए यू है ना, अस्मत् प्रत्यगोचरे विषयिणी, फिर वहाँ पर विषय शब्द है। क्या है?
विषय विषय
विषयी बोल दिया ना, क्या?
जी विषयी।
विषयी। विषयी विषय है आत्मा, बुद्धि है विषय।
विषय।
इसलिए बुद्धि और आत्मा में भी अध्यास नहीं हो सकता ना, पूर्व पक्षी कहेगा।
हम्म।
क्यों? बुद्धि हो गया विषय और आत्मा हो गया विषय।
विषयी। जी जी।
मैं कि नहीं? ये बोलते सिद्धांत नहीं, पूर्व पक्षी कह रहे देखो जड़ा अजड़योर, देखो जड़ और अजड़ है ना, घट और प्रकाश में जैसे अध्यास नहीं हो सकता, क्योंकि जड़ और अजड़।
पूर्व पक्ष। जी।
इसमें देहात्मन हो, देह और आत्मा, आप लोगों को मिल गई भी पंक्ति? मिल गई कि नहीं मिल मिल गई? चलो। <clears throat> टीका चल रही है ना?
जी।
हम्म तो देह हो गया जड़, आत्मा हो गया चेतन, दोनों में अध्यास कैसे होगा?
हम्म।
अध्यास नहीं हो सकता। क्यों? हेतु क्या हुआ? विरुद्ध स्वभाव वाले है और जड़ चेतन भी है।
जड़
हम्म यहाँ पर तो हो जाएगा शुक्ति का रजतवत, शुक्ति और रजत, यहाँ पर अध्यास हो सकता है।
जी।
शुक्ति और रजत में कौन चेतन है?
दोनों नहीं है।
दोनों दोनों जड़ है, वहाँ पर तो हो जाएगा।
जी।
समझ में कि नहीं?
हम्म।
<clears throat> क्योंकि अध्यास के लिए पहले संस्कार होना चाहिए, संस्कार के लिए पहले एकत्व का ज्ञान होना चाहिए,
जी।
एकत्व का ज्ञान होना चाहिए। हम्म तो इदम रजतम में, इदम रजतम में एकत्व का ज्ञान है ना?
है।
इदम हो गया सामान्य और रजत हो गया विशेष, दोनों में एकत्व का ज्ञान है, इसलिए संस्कार है।
जी। विशेष। जी।
यथार्थ रजस्त रजत के स्थल पर, चांदी के स्थान पर इदम रजतम ज्ञान है कि नहीं?
ज्ञान है।
दोनों में एकत्व है कि नहीं? इदम अंश हो गया सामान्य, रजत हो गया विशेष, दोनों में एकत्व का ज्ञान होने से संस्कार होगा, इसलिए आगे सुक्ति में भ्रांति हो जाएगी, इदम रजतम।
विशेष। हम्म।
लेकिन ये देह और आत्मा में एकत्व कैसे होगा बताओ? हम्म ये पूर्व पक्ष का कहना है।
जी।
इसलिए अन्योन्य तादात्म्य अध्यासो न निरूपयितुम शक्यते। देह और आत्मा में दोनों में एकता, तादात्म्य अध्यास एकत्व भी नहीं होगा, तादात्म्य भी नहीं हो सकता है।
जी।
जी।
है कि नहीं?
जी।
धर्माध्यास में नहीं होगा।
जी।
ये तत्धर्माणाम जो कहा, आत्मा का धर्म अनात्मा में नहीं, अनात्मा का धर्म आत्मा में नहीं, ये कैसे होगा?
हम्म, नहीं हो सकता है।
अध्यास का निरूपण नहीं होगा। तस्मात् अभ्रांतायाम श्रुति अहम प्रत्ययायाम, श्रुति से जो ज्ञान हो रहा है उसमें भी भ्रांति नहीं होगी।
हम्म,
अरे ये जो अहम बुद्धि हो रही है, अहम मैं हूँ करके, इसमें भी किसी को भ्रांति है मैं के विषय में?
नहीं।
श्रुति के विषय में भी किसी को भ्रांति नहीं है। हम्म हाँ, क्योंकि श्रुति क्या बोलते हैं?
जी।
असंगो ही अयम पुरुषः। क्यों?
जी।
यहाँ पर भी कोई भ्रांति नहीं है।
हम्म, जी।
समझ में आया? अच्छा, और अहम मैं हूँ करके ये ज्ञान हो रहा है, अनुभव है कि नहीं सबको? इसलिए मैं के विषय में भी किसी को संदेह नहीं है, ब्रह्म के विषय में भी किसी को संदेह नहीं है।
अनुभव है। जी। नहीं।
इसलिए श्रुति अहम प्रत्ययाभ्याम निश्चितस्य असंदिग्धत्वा, श्रुति से जो ज्ञान होगा और मैं के विषय में जो ज्ञान होगा, किसी को संदेह है?
नहीं है।
संदेह नहीं है। असंदिग्धत्वात् विचारस्य न विषय अस्ति, इसलिए इसका कोई विचार का विषय तो रहा नहीं, न विषय अस्ति, कोई विषय नहीं है।
हम्म, जी।
ठीक है। ना भी प्रयोजनम पश्याम, चलो आत्मज्ञान हो गया तो क्या होगा उससे? आत्मज्ञान हो गया तो स्वर्ग मिलेगा, ब्रह्मलोक मिलेगा, क्या मिलेगा? कुछ तो मिलने वाला है नहीं।
हम्म,
जो जो है वो भी चला जाएगा, जो है वो भी चला जाएगा ना।
हम्म,
आप ब्रह्मरूप हो जाएगा तो क्या मिलेगा? सब ब्रह्मरूप हो गए, मकान वगैरह भी सब ब्रह्मरूप हो गया, पुत्र आदि भी सब ब्रह्म हो गए, तो क्या बाकी रहा?
जी।
कुछ रहा है नहीं, है कि नहीं?
हम्म,
हाँ, ऐसा बोलते हैं कि नापि प्रयोजनम पश्याम, मतलब प्रवृत्ति निवृत्ति नहीं होगी, तात्पर्य है।
जी।
हैं?
जी।
आत्मा को जानने से क्या होगा? प्रवृत्ति निवृत्ति होगी।
नहीं होगा।
जाग को स्वर्ग का साधन जाग है, जाने की तो प्रवृत्ति होगी।
हम्म,
आत्मा को जानने से तो कोई फल नहीं मिलता है। नापि प्रयोजनम पश्यामः। ठीक है। हम्म। उक्त प्रकारेण ब्रह्मात्मनि निश्चिते अपि मुक्ति अदर्शनात्, इसलिए मुक्ति भी नहीं होगी ना उक्त प्रकार से, है कि नहीं?
जी।
आत्मा ब्रह्म है ऐसा निश्चय होने पर भी क्या होगा? मुक्ति, कोई मुक्ति होगी?
नहीं होगा।
मैं ब्रह्म हूँ ऐसा जान लिया तो क्या फल होगा?
हम्म,
कोई फल तो नहीं है। समझ में कि नहीं है? हम्म। तस्मात्, इसीलिए जो है <clears throat> हाँ, क्योंकि संसार है ना, संसार तो जन्म मरणात्मक संसार है।
जी। जी।
मैं ब्रह्म को जान लिया, ये जो संसार है जन्म मृत्यु रूपी, उसकी निवृत्ति कहाँ होगी?
हम्म।
मृत्यु मुक्ति तो होने वाली नहीं है।
हम्म।
इसलिए क्या हुआ, तस्मात् ब्रह्म विचार अनरम, ब्रह्म का विचार कैसे करोगे फिर?
हम्म।
ब्रह्म का विचार करना ठीक नहीं है, समझ में कि नहीं?
जी।
हम्म। इसलिए ब्रह्म को जानने के लिए तो सूत्र, ब्रह्म सूत्र का आरंभ करोगे।
जी।
हाँ? ब्रह्म को ब्रह्म के विषय में संदेह नहीं है, अब ब्रह्म का ज्ञान होने पर कोई फल नहीं है, इसलिए ब्रह्म ज्ञान के लिए ब्रह्मसूत्र जो शास्त्रात्मक ग्रंथ है उसका विचार नहीं करना चाहिए।
जी।
इसलिए शास्त्रम अनारंभणीयम, शास्त्र का आरंभ नहीं करना चाहिए इति पूर्व पक्ष। ये है पूर्व पक्ष का अभिप्राय। समझ में आया कि नहीं?
जी। जी।
हम्म। आगे है अत्र उच्यते, ऐसा पूर्व पक्ष प्राप्त होने पर सिद्धांति कहते हैं शास्त्रम आरंभणीयम। शास्त्र कौन हो गया?
ब्रह्मसूत्र।
ब्रह्मसूत्र।
जी।
हम्म ठीक है।
जी।
हम्म ये शास्त्र है ना, प्रकरण नहीं है।
हम्म।
क्या
शास्त्र है।
प्रकरण ग्रंथ नहीं है
जी।
ये। शास्त्र तो बहुत सारे अर्थ करते हैं।
जी।
हम्म तो ये प्रकरण ग्रंथ नहीं है, शास्त्रात्मक ग्रंथ है, विचारात्मक शास्त्र है।
जी। जी।
ठीक है, अंतरंग साधन बहिरंग साधन सबका निरूपण है इसमें।
जी।
अच्छा, क्यों कुतः? विषय प्रयोजन सद्भावा, क्योंकि विषय है ना ग्रंथ का, ग्रंथ का विषय भी है।
जी।
विषय क्या है?
ब्रह्मात्मा एकाकार।
जीव ब्रह्म का एकत्व, अद्वैत, ये होगा विषय।
जी। जी।
ठीक है, और अद्वैत ब्रह्म को मैं के रूप से जानने पर प्रयोजन भी है।
जी। जी।
हम्म प्रयोजन भी ज्ञानात एव तो कैवल्यम, श्रुति बोलती है, है कि नहीं?
जी। हम्म।
हम्म श्रुति बोल रहे हैं ना
जी।
कि तमे विदित्वा अतिमृत्युमेति नान्य पंथा विद्यते अयनाय, उस ब्रह्म को जानने पर ही मुक्ति होगी, आत्मज्ञान से अतिरिक्त और कोई उपाय नहीं है मुक्ति के लिए।
जी।
हम्म हम्म ठीक है ना।
जी। जी।
इसलिए उस आत्मा ब्रह्म को आत्मा रूप से जान करके मृत्यु को पार कर लेता है ज्ञानी।
हम्म।
मोक्ष के लिए दूसरा कोई साधन नहीं है। विद्यते हृदय ग्रंथे छिद्यन्ते सर्व संशया क्षीयन्ते चास्य कर्माणि तस्मिन् दृष्टे परावरे।
बराबर।
वो परावर परब्रह्म को जान लेने पर अध्यास की निवृत्ति हो जाएगी। हम्म?
जी।
और कोई संशय रहेगा नहीं।
हम्म हम्म।
क्यों भाई? हम्म। और जितने भी कर्म है समाप्त हो गए। प्रारब्ध कर्म तो भोग से समाप्त हो गया तो मुक्त हो जाएगा। और बृहदारण्यक में कहा गया अहम मनुर अभावम सूर्यश्च। वो वामदेव जी को ना, वो कर्म में ही आत्मज्ञान हो गया है, वहीं मुक्त हो गया वो आत्मज्ञान से।
जी। हम्म।
ये विद्वान का अनुभव है कि नहीं?
जी।
शास्त्र भी है, ज्ञान का फल मोक्ष और विद्वान को अनुभव भी है। दो बातें होगी कि नहीं?
जी।
देखो, श्रुति अहम प्रत्ययोर विप्रतिपत्तिया संदिग्धम ब्रह्मात्म वस्तु। पूर्व पक्षी ने कहा ना, श्रुति के द्वारा जो ज्ञान है और अहम करके जो ज्ञान है, हम्म, तो इसलिए संदेह नहीं है, पूर्व पक्षी ने कहा।
हम्म। जी।
ठीक है, तो कहते हैं कि संदेह हो रहा है। क्या हो रहा है? संदेह हो रहा है, है ना।
संदेह हो रहा है।
श्रुति के द्वारा जो कहा गया है एकम अद्वितीयम, ठीक है नहीं, वो मैं हूँ कि नहीं हूँ, इसमें संशय होता है।
जी।
क्या होता है?
संशय होता है।
परस्पर में विरोध हो रहा है।
जी।
शास्त्र कह रहा है कि ब्रह्म अद्वितीय है और मैं तो करता हूँ, भोगता हूँ, अल्पज्ञ हूँ, दोनों में एकता कैसे होगी?
हम्म। हम्म।
परस्पर विरोध है कि नहीं?
विरोध है।
हम्म, ठीक है ना, परस्पर में विरोध है।
जी।
श्रुति और अहम करके जो ज्ञान हो रहा है, ये जो प्रतीति है, एक इसमें विरोध हो रहा है, इसलिए ये ब्रह्म अद्वितीय है कि नहीं है संदेह होगा ना।
जी संदेह हुआ।
ये बोलते देखो, श्रुति अहम प्रत्ययोर विप्रतिपत्तिया संदिग्धम ब्रह्मात्म वस्तु, इसलिए यहाँ पर ब्रह्मात्म वस्तु संदेह है। <clears throat> कैसे देखो, अयम आत्मा ब्रह्म, श्रुति बोल रही है कि ब्रह्म आत्मा ही है, अपना स्वरूप ब्रह्म ही है, यह आत्मा अपना स्वरूप ब्रह्म है, ये श्रुति बोलती है, बराबर बृहदारण्यक श्रुति।
जी। जी। हम्म। जी।
असंग ब्रह्म आत्मत्वेन उपदेश उपदेश्यते, है कि नहीं? जो असंग जो ब्रह्म है वो कौन है? आत्मा है।
आत्मा ही है।
हम्म, ये श्रुति बोलती है,
जी।
है कि नहीं? लेकिन अपना अनुभव क्या हो रहा है? मैं तो मनुष्य हूँ, हम्म, मैं तो कर्ता भोक्ता हूँ, ये ज्ञान हो रहा है कि नहीं?
जी।
अहम मनुष्य इत्यादि अहम बुद्धिर देह तदात्मा अध्यासन आत्मान गृह्णति। श्रुति तो ब्रह्म को आत्मा कह रही है, है कि नहीं?
जी।
और यहाँ पर क्या हो रहा है? शरीर आदि में अहम बुद्धि हो रही है, क्यों?
जी।
अहम बुद्धि है, यहाँ अहम बुद्धि हो रहा है, देह में तादात्म्य अध्यास करके आत्मबुद्धि हो रही है, है कि नहीं?
जी। जी।
तो परस्पर विरोध हुआ कि नहीं हुआ?
विरोध हुआ।
श्रुति तो ब्रह्म को आत्मा कह रही है, आप शरीर को आत्मा मान रहे हो, तो परस्पर विरोध हुआ कि नहीं हुआ?
विरोध हुआ।
हम्म हम्म इसलिए संदेह हो रहा है।
जी।
और अध्यास का निरूपण नहीं हो रहा है बोल रहे हो, नहीं अध्यास तो हो रहा है।
हम्म,
हाँ, अध्यास नहीं होना चाहिए, अध्यास कैसे हुआ इसका निरूपण करना बड़ा कठिन है। क्या ये तुम कहते हो कि जो है अध्यासो मिथ्या इति भवितुम युक्तम, अध्यास नहीं होना चाहिए, ये जो कह रहे हो ना, ये तो ठीक कह रहे हो, हम भी कहते हैं अध्यास नहीं होना चाहिए, दोनों का स्वभाव अलग अलग, फिर भी अध्यास का अनुभव हो रहा है।
जी। जी।
बात समझ कि नहीं?
जी।
अध्यास का निरूपण करना बड़ा कठिन है, ये तो माया का भूषण है।
हम्म,
माया सबसे विलक्षण है, ये कहना, ये तो भूषण है माया का, ये माया का अलंकार है।
जी।
क्या?
माया का अलंकार।
क्यों भाई? <laughs> ये बोल रहे देखो, <clears throat> अध्यासस्य च दुर्निरूपणत्वम अलंकाराय, अध्यास का निरूपण करना कठिन है,
जी।
ये तो भूषण हो गया, भूषण अलंकार मतलब भूषण है।
हम्म, माया।
किसका भूषण हो गया? माया जो अध्यास है ना, अज्ञान से अध्यास होता है। हम्म हम्म। <clears throat> अच्छा, तस्मात् संदिग्धम वस्तु विषय है कि नहीं? तो विषय कौन होता है विचार का?
ब्रह्म विचार ब्रह्म।
विषय कौन होता है विचार का? संदिग्ध।
संदिग्ध।
जिस विषय में कोई संदेह होता हो अथवा उसके साथ प्रयोजन होता हो तो विचार होता है।
जी।
इसलिए जो वस्तु है, वस्तु कौन हो गया? अद्वैत वस्तु। जीव ब्रह्म में एकत्व जो वस्तु है, संदेह हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
जी।
जीव ब्रह्म में एकत्व है कि एकत्व नहीं है, ये विषय हो गया।
नहीं।
<clears throat> संदेह हो रहा है कि नहीं?
पूरा।
और प्रयोजन भी है, आत्मज्ञान से मुक्ति होती है, प्रो हम्म ये प्रयोजन भी है।
हम्म,
इसलिए तन्निश्चयन, हम्म, उस वस्तु का जो संदिग्ध वस्तु है, अद्वैत वस्तु, उसका यदि निश्चय हो जाए कि मैं ब्रह्म हूँ, निश्चय हो जाए तो मोक्ष रूप फल भी प्राप्त होता है। ये श्रुति प्रमाण से भी सिद्ध है, विद्वान के अनुभव से भी सिद्ध है।
जी।
देखिए आगे लिखे, तद निश्चय न, तत्करने से क्या लेंगे?
संदेह।
संदिग्ध वस्तु या अद्वैत वस्तु, उसका निश्चय हो जाने पर मैं ब्रह्म ही हूँ, ऐसा निश्चयात्मक ज्ञान हो जाने पर है मुक्ति लक्षण प्रयोजनम, मोक्ष रूपी प्रयोजन सिद्ध है।
जी। हम्म,
है कि नहीं?
जी।
हम्म। अहम मंत्रविद एव अस्मि, न आत्मविद, नारद जी बोलते हैं। क्या? मैं तो मंत्रवेत्ता ही हूँ।
हम्म, जी।
समझ में आ गया? आत्म भी, आत्मज्ञान मुझे हुआ ही नहीं है, है ना? हाँ, इसलिए भगवो अहम सोचामि, इसलिए हे भगवान, कौन? नारद जी बोल रहे हैं सनत कुमार भगवान को, अभी मैं दुखी हूँ, शोक से संतप्त हूँ, शोक से संतप्त हूँ, ये बोलते हैं।
जी। हम्म, संतप्त
ठीक है। मुक्ति लक्षणा प्रयोजनम श्रुत्या, श्रुति प्रमाण के द्वारा, और विद्वान का अनुभव भी है, विद्वत अनुभव न च प्रसिद्धम, विद्वान का अनुभव भी है।
हम्म, जी।
हाँ, विद्वान अनुभव बता दिया ना वामदेव जी का।
जी।
वामदेव जी को गर्भ में ही आत्मज्ञान हो गया, तो गर्भ में कौन उपदेश किया उनको?
हम्म, कोई नहीं।
हम्म?
पूर्व जन्म से था।
हाँ, पूर्व जन्म में केवल प्रतिबंधक था ना, शरीर धारण करना इतना ही, एक जन्म लेना है, उतना ही प्रतिबंधक था, और प्रतिबंधक हट गया तो आत्मज्ञान हो गया उनको।
हम्म, जी। हम्म,
ये समझना पड़ता है, है ना।
जी।
लोग एक कुतर्क करते हैं, भाई गुरु के पास जाने की क्या आवश्यकता है, वेदांत विचार करने की क्या आवश्यकता है, वामदेव जी को हो गया है, रावण महर्षि जी को हो गया, गुफा में जा कर के वहाँ पर तो कोई उपदेश ग्रहण नहीं किया।
हम्म, जी।
अरे पूर्व जन्म में किए थे, पूर्व जन्म में किए थे, यही तो करना था कि मैं कौन हूँ,
हम्म,
मैं कौन हूँ अन्वेषण करना, यही तो करना था, यही तो किए ना, और क्या किए क्या
जी। हो गया, खत्म हो गया।
है? खत्म हो रहा, अभी जोड़ते हैं लोग। हम्म, ठीक है। हम्म। तन्निश्चयन मुक्ति लक्षणा प्रयोजनम श्रुत्या विधिवत अनुभवेन, मानेंगे नहीं। <laughs> तन्निश्चयन मुक्ति लक्षणा प्रयोजनम श्रुत्या विधिवत अनुभवेन च प्रसिद्धम। ये श्रुति के द्वारा भी प्रसिद्ध है कि आत्मज्ञान हो जाने पर मोक्ष होता है, है कि नहीं?
जी।
तरति शोकम आत्मविद ज्ञानात् एव कैवल्यम, श्रुति प्रमाण भी है और विद्वान का अनुभव भी है। क्यों?
जी।
आत्मज्ञान से मोक्ष होता है, जिसको मोक्ष हुआ है उसको अनुभव होगा कि नहीं होगा?
हुआ।
लड्डू जिसने खाया है उसको ज्ञान होगा कि नहीं? ये अनुभव होगा कि नहीं होगा?
हुआ।
होगा।
जी।
इस प्रकार मुक्ति जिसको हुई है ज्ञान से, उसको अनुभव होगा कि ज्ञान से मोक्ष होता है। श्रुति प्रमाण भी है और विद्वत अनुभव, विद्वान का अनुभव भी है।
अनुभव भी है।
तो दोनों में से किसको मानोगे?
दोनों को माने।
दोनों को मानना पड़ेगा। दोनों को मानना पड़ता है ना, इसलिए तो कहा देखो, श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम, दोनों कहा गया नहीं?
हम्म।
श्रोत्रिय भी होना चाहिए और ब्रह्मनिष्ठ भी होना चाहिए।
ब्रह्मनिष्ठ भी होना चाहिए।
ब्रह्मनिष्ठ होने पर कहेगा नहीं ये अनुभव है, झूठ नहीं बोलेगा कि मुझे अनुभव है।
हम्म।
<laughs> है कि नहीं?
जी।
अनुभव बेटा ये अनुभव से सिद्ध है, ये बोलना पड़ेगा ना। मेरे ऊपर विश्वास करते हो ना? हाँ गुरुदेव करता हूँ। तो तो मेरा कहना मानोगे? हाँ मानूंगा। बोलते कि ज्ञान से मोक्ष होता है।
जी।
हम्म, ये संसार बंधन है,
हम्म।
संसार दुख रूप है, ये मानना पड़ेगा कि नहीं?
मानना पड़ेगा।
मानना पड़ेगा। कैसे? बोले मेरी बात सुनो और क्या है, मेरा अनुभव है,
हम्म।
मेरा अनुभव कहेगा कि नहीं? यदि शास्त्र को नहीं मानेगा, शास्त्र के ऊपर यदि उनकी <clears throat> निष्ठा नहीं बन रही है, मतलब शास्त्र से उनको निश्चय नहीं हो रहा है, कहने का अभिप्राय है।
जी।
साधक का यदि शास्त्र से निश्चय, कभी कभी शास्त्र से निश्चय नहीं हो पाता है, तो फिर गुरु क्या बोलते हैं, मैं, मेरा अनुभव है, तुम मानो इसको।
हम्म।
इसलिए दोनों होना चाहिए।
जी।
और ब्रह्मनिष्ठ हो और कभी कभी श्रोत्रिय ना हो तब भी नहीं होगा।
हम्म।
हम्म, संभव है कि नहीं?
कैसे संभव है? शास्त्रजन्य नहीं होगा तो फिर ब्रह्मनिष्ठ कैसे होगा?
हो सकता है। अरे कभी कभी शास्त्र से विरुद्ध कर्म कभी कभी देखा जाता है, कभी कभी हो देखा जाता है ना, हैं?
जी।
तो कभी कभी हो जाता है, हैं? तो फिर मान लीजिए क्या बोलते हैं, <clears throat> तो कभी शरीर से हो गया तो निष्ठा बनेगी साधक की आचार्य के प्रति?
हम्म। बनेगा।
बन जाएगी? नहीं बन सकती, सबके नहीं बनेगी ना।
गलती स्वीकार करेगा तो फिर सुधरेगा।
अरे गलती स्वीकार के बाद नहीं है। मान लीजिए कोई महापुरुष है, उठ रहा है नौ बजे, मान लो कभी कुछ हो गया, नौ बजे हो गया, नौ बजे उठता है, तो साधक की निष्ठा बनेगी?
जी। जी। लेकिन निष्ठा नहीं।
वही तो कह रहा हूँ आपको। <laughs> तो अरे श्रद्धा तो हो गई तो फिर वो देखेगा, दोष को थोड़ी देखता हो।
पहले श्रद्धा हो तो बन सकता।
श्रद्धा नहीं भी हो सकती ना, श्रद्धा और बोलेगा देखो केवल बोलते हैं लेकिन कुछ करते तो नहीं है गुरुजी।
जी। हम्म।
कभी कभी ऐसा हो जाता है ना, इसलिए आचार्य को बहुत सावधान रहना पड़ता है, हमेशा सावधान रहना पड़ता है कि मेरे से कोई अशास्त्रीय तो नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म।
है ना? तो उसे क्या होगा, साधक की क्या होगी? अश्रद्धा हो जाएगी ना।
हम्म।
हम्म, अश्रद्धा जब हो जाएगी तो कहेगा बेटा मेरा अनुभव है, आपका अनुभव आपके पास रखो, नहीं बोलेगा।
हम्म।
<laughs> आप अशास्त्रीय कर्म करते हो और बोलते हो कि मेरा अनुभव है,
हम्म।
तो श्रद्धा नहीं बनेगी ना। श्रद्धा यदि बनेगी कि नहीं साधक की किसके प्रति, आचार्य के प्रति, तब वो आचार्य कहेगा कि बेटा मेरा अनुभव है, हाँ गुरुजी कह रहे हैं कि गुरुजी का ही अनुभव है, इसलिए मुझे मानना चाहिए।
जी। हम्म।
ये होता है कि नहीं?
जी।
ये विद्वान का अनुभव है। इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं देखो, श्रुति श्रुत्या विद्वत अनुभव न, आत्मज्ञान से मोक्ष होता है, श्रुति भी कहती है, विद्वान का अनुभव भी है, ये प्रसिद्ध है।
वो भी करता है।
तस्मात् इसीलिए वेदांत वाक्य विचार मुखेन, इसलिए वेदांत वाक्य का विचार के द्वारा ही, मुख वाला द्वारा साधन, वेदांत वाक्य का विचार करो, विचार से ही ब्रह्म का विचार होगा, नहीं तो ब्रह्म का विचार कैसे करोगे?
जी।
बुद्धि से करोगे?
नहीं करेगा।
शास्त्र के आधार पर ही तो विचार करोगे ना।
हम्म।
<clears throat> सही में कि नहीं?
जी।
हम्म, ऐसा कहा। इसलिए ब्रह्म में तो भाई प्रमाण शास्त्र ही है।
जी।
हम्म?
जी।
प्रत्यक्षेणानुमित्या वा यस्तुपायो न बुध्यते एतं विदन्ति वेदेन तस्मात् वेदस्य वेदता।
हम्म।
मनुस्मृतिकार कहते हैं, जो प्रत्यक्ष प्रमाण से ज्ञात नहीं है, अनुमान प्रमाण से भी ज्ञात नहीं है, है कि नहीं?
हम्म। जी।
उसका ज्ञान किससे होगा? वेद से होगा।
जी।
यही वेद का वेदत्व है। समझ में कि नहीं?
जी।
ठीक है।
हम्म।
इसे श्रवण मनन निध्यासन जो करना है इसी से तो करोगे। श्रोतव्य श्रुति वाक्येभ्य वाक्येभ्यो मंतव्यश्चोपपत्ति है कि नहीं?
हम्म। हम्म।
मत्वाज सततम ध्येय इति एते दर्शन हेतव। समझ में आया?
हम्म।
हैं? हाँ, इसलिए श्रवण करो, श्रोतव्य श्रुति वाक्येभ्यो, वेदांत वाक्य से श्रवण करो।
जी।
लिखा श्रोतव्य श्रुति वाक्य, श्रुति वाक्य मूल है,
श्रुति बात जी।
हैं? उसका व्याख्यान है स्मृति वाक्य।
हम्म।
श्रुति वाक्य का व्याख्यान होता है स्मृति वाक्य, नहीं?
जी।
श्रौत प्रस्थान का, श्रौत प्रस्थान है ना, उपनिषद श्रौत प्रस्थान, श्रौत प्रस्थान का व्याख्यान है कौन?
जी। गीता।
स्मृति।
हम्म तर्क प्रस्थान भी है, स्मृति भी है, और क्या है ना?
जी ब्रह्मसूत्र
स्मृति स्मृति तो सार है।
जी।
उसका विचार किया गया, मनन किया गया तर्क शास्त्र में, तर्क सिद्धांत में। तर्क सिद्धांत कौन हो गया?
ब्रह्मसूत्र।
ब्रह्मसूत्र हो गया, तर्क दर्शन। हम्म दर्शन ग्रंथ बोलते हैं ना?
जी। जी।
हम्म ऐसा है। मंतव्यश्चोपपत्ति, ये श्रुति मूलक युक्ति के आधार पर मनन करो,
हम्म।
है कि नहीं? इसलिए संशय विपर्य रहित हो गया। प्रमाण के विषय में कोई संशय नहीं है, प्रमेय के विषय में कोई संशय नहीं है, तब फिर क्या हो गया?
हम्म।
फिर सत्वाच मत्वाच सततम ध्येय, मैं ब्रह्म हूँ, निरंतर उसका अभ्यास करो। यही मुक्ति के साधन है, श्रवण मनन निध्यासन। समझ में?
जी।
यही यहाँ पर कह रहा देखो, वेदांत वाक्य विचार, वेदांत वाक्य श्रुति वाक्य, उस विचार के द्वारा ही ब्रह्म का निश्चय होगा ना। इसलिए ब्रह्म विचार अर्हत्वात्, इसलिए ब्रह्म का विचार करना चाहिए, हैं। इसलिए ब्रह्म का विचार करना चाहिए, क्यों? क्योंकि ब्रह्म अद्वैत वस्तु, सुनो, अद्वैत वस्तु विषय है, शास्त्र से निश्चित है,
जी। जी।
और उसके प्रयोजन से मोक्ष होता भी है। ये ज्ञान से, ब्रह्म ज्ञान से मोक्ष रूपी फल प्रयोजन भी है, विषय भी हो गया, प्रयोजन भी हो गया। इसलिए शास्त्रम आरंभणीयम, ब्रह्मसूत्र जो शास्त्र है इसका आरंभ करना चाहिए इति सिद्धांत, ये सिद्धांत हो गया।
जी।
<clears throat> ठीक है।
जी।
हम्म, एक अधिकरण हो गया। दूसरा अधिकरण देखो,
गुरु जी यहाँ जो ऐसा आया अध्यासस्य च दुर्निरूपणम
हम्म, क्या है? हम्म,
उसको जो अलंकार आया ना
क्या? हाँ ठीक है।
वो उसको अच्छा अलंकार है ककार है ना?
हम्म, तो क्या हुआ?
नहीं ठीक।
हम्म, अच्छा।
ये बकार उसको सोचा था तो बकार की जगह तो अलंकार है
दूसरा अधिकरण है, देखो, <clears throat> दूसरा अधिकरण है लक्षणा, जन्मादि अधिकरण बोलते हैं इसको, जन्माधिकरण। द्वितीय अधिकरण में ब्रह्म का लक्षण कहा जा रहा है।
जी।
ब्रह्म का लक्षण बनेगा लक्षण प्रमाणाभ्याम वस्तु सिद्धि।
हम्म।
ये जो अद्वैत वस्तु कहते हो, उस ब्रह्म का क्या लक्षण है?
जी।
लक्षण के बिना तो वस्तु की सिद्धि होगी नहीं।
हम्म।
प्रमाण चाहिए और लक्षण चाहिए, न तो प्रतिज्ञा मात्र।
जी। हम्म।
ब्रह्म का विचार करना चाहिए, ब्रह्म ज्ञान के लिए शास्त्र का विचार करना, ये तात्पर्य हुआ ना।
जी।
फलीभूत ब्रह्म ज्ञानाय, कौन सा ब्रह्म ज्ञान?
फलीभूत ब्रह्म ज्ञान
फलीभूत ब्रह्म ज्ञान।
जी।
अज्ञान निवर्तक ज्ञान हो गया फलीभूत ब्रह्म ज्ञान।
जी।
फलीभूत ब्रह्म ज्ञानाय विचार कर्तव्य, यही तो अर्थ है।
जी। जी।
लेकिन ब्रह्म का लक्षण कैसे होगा?
हम्म,
लक्षण बने तो ना विचार करेंगे।
जी।
<clears throat> ये कह रहे हैं द्वितीय अधिकरणम आरचयति। देखो तेरह नंबर में, लक्षणं ब्रह्मणो नास्ति
लक्षणं ब्रह्मणो नास्ति।
किं वास्ति न हि विद्यते।
किं वास्ति न हि विद्यते।
जन्मादेरन्यनिष्ठत्वात्
जन्मादेरन्यनिष्ठत्वात्
सत्यादिश्च प्रसिद्धितः।
सत्यादेश्च प्रसिद्धितः।
हम्म। ब्रह्मनिष्ठं कारणत्वं
ब्रह्मनिष्ठं कारणत्वं
स्याल्लक्ष्म्यं स्रग्भुजंगवत्।
सलक्षणं सद्भुजङ्गवत्।
हम्म, इसको लक्ष्म्यम कहो, लक्ष्म्यम।
लक्ष्म्यम अनुसार है पर।
हम्म हम्म।
अच्छा।
म के बाद य, लक्ष्म्यम।
मौका बाद ये है।
हम्म मकार के बाद य का लक्ष्म्यम। ठीक है। लौकिकान्येव सत्यादि,
लौक लौकिकानेव सत्यादि।
लौकिकान्येव सत्यादि
लौकिकान्येव सत्यादि।
न्यखण्डं लक्षयन्ति
नखण्डं लक्ष्यन्ति।
लक्षयन्ति।
जी।
देखो ये बात कहते हैं, ब्राह्मण ब्राह्मणो लक्षणं नास्ति किंबा हाँ किंबा नहीं अस्ति। हम्म हाँ ऐसा है।
जी।
ब्राह्मणो लक्षणम नास्ति किंबा अस्ति, अस्ति करो, यहाँ पर कमा कर दो, किंबा अस्ति। ब्राह्मणो लक्षणम अस्ति किंबा नास्ति, ऐसा अन्य करना, पहले अस्ति को ले लो।
जी। जी।
ब्राह्मणो लक्षणम अस्ति किंबा नास्ति, किंबा अस्ति के बाद कमा कर दो, समझ में कि नहीं?
ते। जी।
ब्रह्म का लक्षण है कि नहीं है, ये पूछा जा रहा है।
हम्म।
ठीक है। अच्छा, लक्षण कब होगा? उसमें कोई गुण धर्म हो तो।
हम्म।
अरे जिस किसी में यदि गुण धर्म कुछ हो तो लक्षण बना सकते हो ना, गुण धर्म को देख करके कह सकते हो।
जी। हम्म।
असाधारण धर्मो लक्षणम। जैसे पृथ्वी का लक्षण क्या है?
गंधवती
गंध। गंध होगा उसका लक्षण, गंध को देखकर पृथ्वी का ज्ञान होगा, होगा कि नहीं होगा?
जी। जी गंधवती।
क्यों? गंध अन्यत्र नहीं है, गंध गुण अन्यत्र है नहीं है।
जी। नहीं है।
जल का, जल का लक्षण क्या होगा? शीत स्पर्श।
जी।
शीत स्पर्श केवल जल में, अन्यत्र है नहीं है।
नहीं है। जी।
तेज का लक्षण उष्णवत्व।
उष्ण जी।
कोई लक्षण हो तो बनेगा।
हम्म।
उष्णवत्व जो है, उष्ण स्पर्श अन्य कहीं है?
नहीं है।
नहीं है। बनेगा कि नहीं बनेगा?
जीवन है।
ठीक इसी प्रकार से ब्रह्म का कोई लक्षण बताओ, ब्रह्म में कोई गुण धर्म, ब्रह्म में तो कोई गुण धर्म है ही नहीं। जो भी गुण धर्म होता है तो माया, माई का होता है मतलब अज्ञान का होगा, प्रकृति का होगा।
जी।
लक्षण बनेगा तो बनेगा कैसे फिर? ये तात्पर्य ठीक है ना? <clears throat> हम्म। इसलिए लेकिन शास्त्र में तो ब्रह्म का विचार किया गया, इसलिए संदेह हो रहा है।
जी।
शास्त्र का विचार, शास्त्र में कहते सत्यम ज्ञान अनंत ब्रह्म। लेकिन भाई ब्रह्म में जो सत्यत्व यदि गुण रहेगा, तब तो फिर वो परिच्छिन्न हो जाएगा। स्वगत भेद हो जाएगा ना?
जी।
कौन सा भेद हो जाएगा?
सुगत भेद समवेत हो जाएगा।
स्वगत भेद हो जाएगा। हम्म। है कि नहीं?
जी।
इसलिए संदेह हो रहा है। ठीक है? हाँ अच्छा। और नहीं विद्यते, पूर्व पक्षी कहेगा कि ब्रह्म का लक्षण नहीं हो सकता है। ब्रह्म का लक्षण नहीं है। क्यों? बोले जन्मादि यत हो जाएगा कि नहीं? हैं?
हम्म।
हाँ बोलते जन्मादि किसका धर्म है बताओ?
जगत का।
ये तो जगत का, ब्रह्म का कहाँ हुआ लक्षण? है? जिसका जन्मादि हो रहा है वो तो जगत होगा, ब्रह्म थोड़ी होगा वो। पकड़ में कि नहीं?
जी।
<laughs> जन्मादेर अन्य निष्ठत्व जन्मादि जो धर्म है, जन्म, स्थिति, लय किसका होता है?
जगत का।
जगत का होगा तो लक्षण जगत का बन जाएगा, ब्रह्म का क्यों होगा? है कि नहीं? और बोलते नहीं, सत्यम ज्ञान अनंत ब्रह्म कह देंगे, हैं? बोले ये तो प्रसिद्ध नहीं है। है? भाई व्यवहार में सत्य मतलब क्या होता है? अरे सत्य जो व्यवहार हो रहा है, ये घट है, पट है, यही सत्य है। इससे कोई अतिरिक्त सत्य तो है नहीं।
हम्म।
अरे बोलते चित चित मतलब ज्ञान ज्ञान किसको बोलते हो? ज्ञान यही घट ज्ञान, पट ज्ञान, यही तो ज्ञान है ना, वो तो विशिष्ट ज्ञान है।
जी।
है कि नहीं?
जी।
हाँ इसलिए कह दिया पकड़ में आया सत्यादेश प्रसिद्धितः।
जी।
ये हो गया तेरहवा श्लोक। चौदहवा श्लोक में सिद्धांत है, क्योंकि पहला श्लोक में विषय,
जी विषय।
संदेह और पूर्व पक्ष।
जी। जी।
हम्म विषय, संदेह, पूर्व पक्ष है कि नहीं?
पूर्व जी।
और आगे प्रयोजन और सिद्धांत ये हो जाएगा, है कि नहीं?
सिद्धांत। जी।
<clears throat> उत्तर पक्ष में ब्रह्मनिष्ठम कारणत्व स्या, ये देखो, हैं, बोलते कि कारणत्व हो जाएगा, ये कारणत्व ब्रह्म का धर्म हो जाएगा, हैं, जगत के जन्मादि जिससे हो रहे वो कारण है, वो ब्रह्म हो जाएगा, है कि नहीं?
हम्म।
इसलिए कारणत्व स्याद लक्ष्म्यम, कारणत्व ये ब्रह्म का धर्म होगा। क्या
कारण उसका धर्म होगा।
जगत जन्मादि कारणत्व ये एक ये लक्षण किसका हो जाएगा? ब्रह्म का हो जाएगा।
लक्ष्मण में ये कर रहेगा तो छंद भंग नहीं होगा छंद भंग नहीं होगा।
हम्म ये कह रहा हम्म कितना है देखो।
ये तो सोलह ठीक है।
हम्म, लक्षण करें स्लो हो रहा है क्या?
हाँ लक्षण एक दो तीन चार पाँच छः
दो तीन चार पाँच छः सात। लक्षणम।
सोलह सोलह तो है।
हम्म, कहीं के लक्ष्य में होता है ना। चलो देखते हैं।
जी।
हाँ आगे चलो। <clears throat> श्राग भुजंगवत, जैसे देखो श्रंग श्राग भुजंगवत ये हो जाता है श्राग भुजंग। इधर देखो
जी।
सर्प है सर्प। हम्म सर्प को देख करके रस्सी का ज्ञान हो जाता है।
हम्म, जी होता है।
होता है कि नहीं होता है? सर्प भुजंगवत, जो सर्प है वो रस्सी है। सर्प दिख रहा है, सर्प को दिखा कर किसका ज्ञान करा जाता है?
जी। राशि का।
रस्सी का। हुआ कि नहीं हुआ बताओ?
हुआ।
हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म।
है ना? सर्प को देख करके रस्सी का ज्ञान हो गया। इस प्रकार जगत का विचार करने से ब्रह्म का ज्ञान भी हो जाएगा।
हम्म हम्म
हम्म हो जाएगा। देखो तो एक दृष्टांत देता हूँ। जैसे गौ को खोजते हैं ना, कोई गौ भाग गई, खो गई, कुछ हो गई, गौ को खोजते हैं, ढूंढते हैं।
जी।
कैसे ढूंढते हैं मालूम है?
हम्म।
बताओ, ढूंढते कैसे?
उसका पैर का चिन्ह
हाँ, खूर का चिन्ह। जो खूर का चिन्ह है वो गौ है नहीं, तो उसका चिन्ह है वो गौ थोड़ी है वो।
नहीं है। हम्म,
हाँ, उसके पीछे भी जाओगे तो गौ मिल जाएगी, मिल जाएगी।
मिल जाएगा।
देखो तो गौ का खूर गौ नहीं है, फिर भी उससे ज्ञान हो गया।
हम्म,
समझ में कि नहीं? ये जगत ब्रह्म नहीं है। हाँ, ब्रह्म तो जगत से विलक्षण है, फिर भी जगत से ब्रह्म का ज्ञान हो सकता है। कार्य से कारण का ज्ञान हो जाता है, होता ही नहीं होता है?
जी होता है।
हम्म, ऐसा है। ठीक है।
जी।
<laughs> तो <clears throat> जैसे मान लीजिए जन्म स्थिति लय किसका धर्म है?
जगत का।
जगत का, फिर भी ब्रह्म का ज्ञान हो जाएगा।
जी।
हाँ, जो चिन्ह है वो चिन्ह किसका है? मिट्टी का है कि गौ का है?
मिट्टी का है।
वो चिन्ह किसमें है?
मिट्टी में है।
मिट्टी में है, है कि नहीं? फिर भी ज्ञान किसका हो जाएगा?
गाय का।
गौ का। गौ का हो जाएगा नहीं हो जाएगा?
जी।
है कि नहीं? जन्म स्थिति लय किसका गुण है?
जगत का।
जगत का, फिर भी ज्ञान हो जाएगा ब्रह्म।
ब्रह्म का।
है कि नहीं? चलो स्रग भुजंग <clears throat> इसका आगे व्याख्यान आएगा। लौकिकान्येव सत्यादि सत्यादिनी अखंडम लक्षयन्ति ही। अरे व्यवहार में सत्य, ज्ञान, आनंद, ये कि नहीं? लौकिक जो सत्य है है ना, उससे भी <clears throat> इधर देखो, कोई पारमार्थिक सत्य न होता तो व्यवहारिक सत्य भी नहीं होगा,
जी। हम्म। हम्म।
है ना? इसलिए पहले लौकिक सत्य का ज्ञान से पारमार्थिक सत्य का ज्ञान हो जाएगा।
हम्म।
इसी प्रकार सामान्य कोई चित्त नहीं होगा, सामान्य सत ना हो तो विशिष्ट नहीं होगा, विशिष्ट सामान्य के बिना होगा?
नहीं हो सकता।
हम्म, मनुष्यत्व के बिना ब्राह्मणत्व होगा?
नहीं हो सकता है। नहीं होगा।
हम्म, पहले मनुष्यत्व है कि पहले ब्राह्मणत्व है?
मनुष्यत्व।
मनुष्यत्व मनुष्यत्व है, ब्राह्मणत्व आदि बाद में होगा।
हम्म।
इसी प्रकार ये है घटो अस्थि पटो अस्थि, ये ये कैसा है? विशिष्ट अस्थि है। कि सामान्य अस्थि ना हो तो विशिष्ट अस्थि कैसे होगा?
हम्म। हम्म।
सामान्य चित्त ना हो तो विशिष्ट चित्त होगा। घट ज्ञान, पट ज्ञान, मठ ज्ञान, ये कौन सा हो गया? विशिष्ट ज्ञान हो गया। लेकिन सामान्य कोई ज्ञान ना हो तो विशिष्ट ज्ञान होगा?
नहीं होगा।
नहीं होगा। इस प्रकार सामान्य सुख ना हो तो विशिष्ट सुख होगा?
नहीं होगा।
हाँ, ये सब विशिष्ट हो गया। रसगुल्ले का है ये सुख जो कौन सा सुख हो गया?
विशिष्ट।
विशिष्ट सुख हो गया, वैश्विक सुख हो गया, है कि नहीं?
जी। जी।
कोई निर्विषय का निरुपाधिक का सुख, सामान्य सुख यदि नहीं हो तो विशिष्ट सुख कैसे होगा? तो विशिष्ट सुख आदि से, सत्य आदि से वो ज्ञान हो जाएगा सामान्य का। लेकिन अखंडम, वो अखंड है, अखंड सत, अखंड चित्त, अखंड आनंद का ज्ञान हो जाएगा।
जी।
ये लक्षण कर देंगे कौन? व्यवहार में ये सच्चित आनंद है। ठीक है, इसका विचार आगे आएगा।
जी।
देखो बड़ा सुंदर है। <clears throat> ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णा पूर्णस्य पूर्णमेवावशिष्यते।
पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय
ओम शांति शांति शांति।
शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्य
शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्य कृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः ईश्वरो गुरुरात्मे।
पुनः पुनः ईश्वरो गुरुरात्मेति।